हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे सभी JCOS ORS सैनिकों के लिए जो है आठवें वेतन आयोग पर लेकर दोस्तों अभी क्या लेटेस्ट अपडेट आ रहा है। दोस्तों एक फरवरी से जो है JCOS ORS के लिए जो नियम है वो बदले जा रहे हैं। बात करेंगे दोस्तों पेंशन धारकों के लिए इंपॉर्टेंट अपडेट है, जहां पे सभी पेंशन धारक को जो है 30 लाख रुपए तक का बेनिफिट मिलने की बात की जा रही है। इसके अलावा बात करेंगे हम लोग दोस्तों जो अभी केंद्रीय कर्मचारियों के लिए जो है कैबिनेट की बड़ी मीटिंग होने जा रही है और उसमें जो है केंद्रीय कर्मचारियों से रिलेटेड जो है बड़े फैसले लेने की बात की जा रही है, उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इन सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाले हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों पहली बात करते हैं, PCDA ने स्ट्रेट अवे जो है आठवें वेतन आयोग को लेकर एक सर्कुलर जारी किया है और ये सर्कुलर दोस्तों कोई आठवें वेतन आयोग की मंजूरी के लिए नहीं है। ये सर्कुलर दोस्तों आठवें वेतन आयोग को लेकर प्रिकॉशनरी मेजर्स लेने के लिए है। और दोस्तों इसके पीछे स्टोरी ये है कि ऑलरेडी जो है बहुत सारे केंद्रीय कर्मी संगठन ने लेटर लिखे हैं कि आठवां वेतन आयोग जल्द से जल्द लागू होना चाहिए। और सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि दोस्तों अगर आठवां वेतन आयोग लागू नहीं होता तो केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बहुत नुकसान है। काफ़ी लोगों को जो है 10 साल बाद उम्मीद रहती है कि नया वेतन आयोग गठन होगा और उसके बाद से लागू होगा। साथ ही साथ दोस्तों ये एक पक्ष है जहाँ पे केंद्रीय कर्मचारियों की तरफ से लेटर लिखा गया है। दूसरा पक्ष ये है कि सरकार भी ये नहीं चाहती कि कोई आंदोलन हो और किसी तरीके के लोग जो है काम ना करें और जिससे कि जो है काम काज पे असर पड़े, रेवेन्यू पे असर पड़े। तो उसके लिए दोस्तों बहुत पहले जो है कुछ नियम बना दिए गए हैं, जहाँ पे जो केंद्रीय कर्मचारी हैं, सरकारी कर्मचारी हैं, वो जो है मास लीव नहीं ले सकते, स्ट्राइक में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। तो दोस्तों एक तरफ से जो है आठवें वेतन आयोग को अगर नहीं लागू होता तो केंद्रीय कर्मचारियों ने आंदोलन करने की बात की है और उसी को देखते हुए PCDA ने जो है प्रिकॉशनरी मेजर्स रखते हुए ये कहा है कि ये जो नियम है वो एक बार दोबारा से याद दिलाया गया है कि इन नियमों के तहत आप लोग जो है कोई भी स्ट्राइक नहीं कर सकते, कोई भी जो सरकार की नीति है उसके खिलाफ जो आप आवाज़ नहीं उठा सकते या मास लीव नहीं ले सकते, जिससे कि जो है कामकाज ठप हो। तो दोनों तरफ चल रहा है दोस्तों, क्योंकि केंद्रीय कर्मचारियों का लेटर गया था तो उसके हिसाब से जो उनको एक्शन लेना था।
बात करते हैं दूसरे अपडेट के बारे में। और दोस्तों इस अपडेट के अकॉर्डिंग जो है अभी जो पेंशनर्स हैं उनको जो है 67 परसेंट पेंशन देने की बात की जा रही है। अभी जो पेंशन की कंडीशन है वो जो एक कमेटी ने इसको जो है चेक किया था और उस हिसाब से पेंशनर्स को जो है इंडिया में जो पेंशनर्स को पेंशन मिल रही है वो जितना स्टैंडर्ड मिलना चाहिए उससे कम है, उससे पेंशनर्स की कंडीशन और ख़राब है। तो उसके लिए दोस्तों एक लेटर लिखा गया था रक्षा मंत्रालय को कि पेंशनर्स की जो पेंशन है instead of fifty percent it should be sixty seven percent. तो सिक्सटी सेवन परसेंट पेंशन करने के लिए जो है लेटर लिखा गया था और इसका जवाब बहुत जल्दी आ गया है, जहाँ पे रक्षा मंत्री ने जो है रक्षा मंत्रालय की तरफ से इस पे काम शुरू हो गया है और वो इस जो रिकमेंडेशन है उसको अपने लेवल पे चेक कर रहे हैं कि किस तरीके से जो है पेंशनर्स की जो है कंडीशन को सुधारा जाए। दोस्तों बात करते हैं एक फरवरी 2024 से जे सी ओ के जो नियमों में बहुत बड़े बदलाव आने जा रहे हैं। दोस्तों एक तो जो है जनवरी से जो है प्रमोशन पॉलिसी के ऊपर सरकार काम कर रही है कि जो भी प्रमोशन पॉलिसी है उसको अपडेट करना है। और दूसरा दोस्तों जो जे सी ओ के लिए जो डिपेंडेंट कार्ड्स थे वो अब उनका जो है टाइमलाइन या उनकी वैलिडिटी जो है अब एक्सपायर हो जाएगी और एक फरवरी के बाद से जे सी ओ के जो डिपेंडेंट थे वो डिपेंडेंट कार्ड यूज़ नहीं कर सकते। अब उन सब के लिए जो है नए एम ई सी कार्ड बनेंगे और इस एम ई सी कार्ड के लिए जो है नए फॉर्म ऑलरेडी जारी कर दिए गए हैं और इन नए फॉर्म के थ्रू जो है आपको दोबारा फिल करना पड़ेगा। उसमें प्रॉपर वेरिफिकेशन होगी, आपका आधार नंबर उसमें ऐड होगा, आपका जो है पर्सनल आइडेंटिफिकेशन मार्क ऐड होंगे। तो दोस्तों स्क्रूटनी के पर्पज़ से, सिक्योरिटी के पर्पज़ से ये मेक श्योर किया जा रहा है कि जो अभी जो नया कार्ड बने उसका मिसयूज़ ना हो और ऐसा ना हो कि कुछ दिनों बाद एक और नए कार्ड की ज़रूरत पड़े। तो उस हिसाब से जो है अब जो डिपेंडेंट कार्ड है फुल्ली सिक्योर और उनका कोई भी मिसयूज़ ना कर सके, उसके लिए दोस्तों अब नया फॉर्मेट आ चुका है। इसको आप ऑनलाइन भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसको फिल करके जो है आपको जो है इसको वेरीफाई कराना पड़ेगा और उसके बाद से इसको एक्टिवेट कराना पड़ेगा। दोस्तों एक फरवरी 2024 लास्ट डेट है। जे सी ओ जो भी ऑफिसर्स हैं जो कि अपना डिपेंडेंट कार्ड्स बनाना चाहते हैं तो, और तब तक आप अपना एक्टिवेट करा लें। अदरवाइज़ दोस्तों एक मेजर रोल प्ले करता है ये डिपेंडेंट कार्ड, जो कि अब एम ई सी कार्ड बन जाएगा और आपको जो है इसका बेनिफिट नहीं मिल पाएगा। दोस्तों बात करते हैं आज के हम <clears throat> फाइनल अपडेट के बारे में, और ये है दोस्तों जो पेंशनर्स हैं और जो अभी सेवारत कर्मचारी हैं उनको दोस्तों पचास लाख से जो है तीस लाख तक का बेनिफिट मिल रहा है। और ये जो बेनिफिट है ये कॉम्प्लीमेंट्री बेनिफिट है। और ये हम बात कर रहे हैं कि किस चीज़ से मिल रहा है, ये दोस्तों आपको मिल रहा है एसबीआई की तरफ से। एसबीआई ने जो डिफेंस सैलरी पैकेज के लिए बात की है तो उसमें ये नया जो है इसमें जो पैकेज में ये इंक्लूडेड है, जहाँ पे आपको जो है सैलरी जो पैकेज आप खुलवाते हैं डिफेंस सैलरी पैकेज, तो पेंशनर्स को जो है थर्टी लाख का एक्सीडेंटल इंश्योरेंस सीधे सीधे मिल रहा है। अनलिमिटेड आप उसमें जो है ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। जो आपका अकाउंट होगा वो ज़ीरो बैलेंस होगा, मतलब आपका कोई भी, क्योंकि आजकल जितने भी अकाउंट हैं उसमें काफ़ी ज़्यादा पैसों की कटौती की जा रही है, तो वो आपका अकाउंट जो है ज़ीरो बैलेंस होगा और किसी भी एटीएम से जो है आप अनलिमिटेड ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये स्पेसिफिकली जो है डिफेंस पर्सनल के लिए बनाया गया है, जिससे कि डिफेंस पर्सन को जो है ये सारी की सारी सुविधा दी जाए। तो आप ऐस अगर आपका जो है अकाउंट कहीं और है तो आप इसको जो है डिफेंस सैलरी पैकेज के अंदर जो है अपडेट करा सकते हैं एसबीआई में। सिर्फ और सिर्फ आपको वहाँ पे एप्लीकेशन देनी है कि आप अपना अकाउंट जो है एसबीआई में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। बाकी सारा काम जो है जिस ब्रांच में आपका अकाउंट है वहाँ से आप जिस ब्रांच में करना चाहते हैं, जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, जो भी आपसे रिलेटेड जो भी है, क्योंकि आपका खाता ऑलरेडी खुला हुआ है, आपको सिर्फ और सिर्फ इसको अपडेट कराना है, तो वो आप जो है इजीली दोस्तों इसको अपडेट करा सकते हैं। और जो जॉब में उनको दोस्तों पचास लाख का एक्सीडेंटल इंश्योरेंस, इसके अलावा भी दोस्तों बहुत सारे बेनिफिट है। जैसे लॉकर्स अगर आप लेना चाहते हैं तो लॉकर में आपको जो है पच्चीस परसेंट सीधे सीधे जो आपको बेनिफिट डिस्काउंट मिलेगा, जो आम आदमियों को जो है फुल पेमेंट देनी पड़ रही है। अब जो डीएसपी पैकेज है इसमें जो है आपको फुल पेमेंट देने की ज़रूरत नहीं है, पच्चीस परसेंट के जो है डिस्काउंट आपको मिलेगा। तो दोस्तों ये थे कुछ केंद्रीय कर्मचारियों, पेंशनर्स और जो डिफेंस पेंशनर्स के लिए जो है आज के इम्पोर्टेंट अपडेट। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.